Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC CHSL का 14 मार्च के सेकंड शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 14 मार्च के सेकंड शिफ्ट के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC CHSL exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि पटना में पत्थर की मस्जिद का जो निर्माण है ना, ये किसने करवाया था? तो देखिए पटना में पत्थर के मस्जिद का जो निर्माण है ना, ये मुगल सम्राट जहांगीर के बेटे परवेज शाह के द्वारा 1621 ईस्वी में करवाया गया था। तो परवेज शाह आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि which season is called a transition season, यानी किस मौसम को जो है संक्रमण ऋतु जो है वो कहा जाता है। तो देखिए ये जो आपका रिट्रीटिंग जो मानसून होता है ना, यानी जो आपका पीछे हटने वाले जो मानसून होते हैं जो कि आपके अक्टूबर और नवंबर के महीने में आते हैं, इसे ही जो है आपका संक्रमण ऋतु यानी ट्रांजिशन सीजन जो वो कहा जाता है। तो रिट्रीटिंग मानसून आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगर मंथ दिया गया होगा ऑप्शन में तो फिर आपका अक्टूबर नवंबर महीना जो है करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि गोदावरी की जो है सहायक नदी पूछी गई थी। तो देखिए गोदावरी नदी का जो प्रमुख सहायक नदियाँ है ना, ये आपका मंजीरा, पेनगंगा, वर्धा और इंद्रावती है। तो आपके ऑप्शन में जो है इंद्रावती दिया गया था, तो इंद्रावती आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका गोदावरी नदी है ना, ये आपका महाराष्ट्र के नासिक जिले में जो है त्र्यंबकेश्वर से जो है ये आपका निकलता है। और गोदावरी नदी ये जो है कहाँ पर गिरता है, तो ये आपका बंगाल की खाड़ी में जो है जाकर गिरता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा ये जो आपका गोदावरी नदी है ना, ये महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में जो है ये आपका बहता है। और ये जो आपका नासिक जो शहर है ना, ये आपका गोदावरी नदी के तट पर जो है स्थित है। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न और बनता है कि दक्षिण गंगा के रूप में ये जो है किस नदी को जाना जाता है। तो देखिए दक्षिण गंगा के रूप में जो है ये आपका गोदावरी नदी को जाना जाता है। इसके अलावा अगर एग्जाम में पूछा जाए कि दक्षिण भारत की गंगा के रूप में ये जो है किस नदी को जाना जाता है, तो देखिए दक्षिण भारत की गंगा के रूप में जो है ये आपका कावेरी नदी को जाना जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि कैलाश सत्यार्थी जी को नोबेल पुरस्कार जो है ये किस क्षेत्र में दिया गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि भारत और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बच्चों के अधिकारों के लिए किए गए कार्य के लिए जो है संयुक्त रूप से कैलाश सत्यार्थी जी और मलाला यूसुफजई को जो है 2014 का नोबेल शांति पुरस्कार जो वो दिया गया था। तो आपका जो है क्षेत्र पूछा गया था, तो शांति का जो है नोबेल पुरस्कार आपका करेक्ट आंसर होगा।
इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका मलाला यूसुफजई है ना, ये जो आपके नोबेल शांति पुरस्कार पाने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति हैं। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। मात्र सत्रह वर्ष की उम्र में ही जो है आ, मलाला यूसुफजई को जो है शांति का पुरस्कार से जो वो सम्मानित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि राज्यसभा के गठन का जो प्रावधान है ना, ये किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि अनुच्छेद 80 जो है राज्यसभा के गठन का जो वो प्रावधान करता है, तो अनुच्छेद 80 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि राज्यसभा में अधिकतम सदस्यों की जो संख्या होती है ना, वो आपका 250 होता है, लेकिन वर्तमान में राज्यसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है, तो ये आपका 245 है। इसके अलावा जो 12 आपके सदस्य होते हैं ना, ये आपके राष्ट्रपति के द्वारा जो है वो आपके मनोनीत किए जाते हैं, जो कि अलग अलग क्षेत्रों से जो है ये आपके मनोनीत किए जाते हैं। इसके अलावा बात कर ले राज्यसभा के बारे में, तो देखिए राज्यसभा जो एक होता है ना, वो आपका स्थायी सदन होता है, यानी राज्यसभा का जो विघटन जो है वो कभी भी जो वो नहीं किया जा सकता है। इसके अलावा राज्यसभा के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है ना, वो आपका छः वर्ष का होता है, और राज्यसभा के एक तिहाई जो सदस्यों का जो चुनाव है ना, वो आपका दूसरे वर्ष में जो वो किया जाता है। और राज्यसभा को जो है आपका उच्च सदन भी जो है वो कहा जाता है, और लोकसभा को जो आपका निम्न सदन कहा जाता है। तो ये सारे पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न और पूछा जाता है कि राज्यसभा का पदेन सभापति जो है ये कौन होता है? तो देखिए राज्यसभा का जो पदेन सभापति है ना, ये आपके उपराष्ट्रपति होते हैं। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि water that is found underground in the cracks and spaces in soil and rocks is called, यानी वह जल जो भूमि के नीचे चट्टानों की दरार और रिक्त स्थानों में पाया जाता है उसे जो है क्या कहा जाता है? तो देखिए ऐसे जल जो भूमि के नीचे चट्टानों की दरार और रिक्त स्थानों में पाए जाते हैं, इसे जो है ग्राउंड वाटर यानी भूजल जो है वो कहा जाता है। तो भूजल आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता था कि किस केंद्र शासित प्रदेश के नाम पर किसी सागर का जो है नाम पड़ा है? तो देखिए अंडमान सागर का जो नाम है ना, ये आपका अंडमान निकोबार के नाम पर ही जो है वो आपका पड़ा है। तो अंडमान निकोबार आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि वाद्य यंत्र को नाट्य शास्त्र के रूप में जो है ये किसने प्रस्तुत किया था? या फिर कुछ बच्चों ने बताया कि प्रश्न ये पूछा गया था कि नाट्य शास्त्र नामक ग्रंथ जो है ये किसने लिखा है? तो देखिए दोनों ही में जो आपका उत्तर होगा ना, वो आपका भरत मुनि होगा, क्योंकि भरत मुनि ये जो आपका नाट्यशास्त्र जो नामक ग्रंथ है ना, ये भरत मुनि के द्वारा ही जो वो लिखा गया है। तो भरत मुनि आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि द्वितीय संयुक्त राष्ट्र विश्व भू स्थानिक सूचना कांग्रेस यानी U N W G I C 2022 का जो उद्घाटन है ना, ये किस राज्य में किया गया है? तो देखिए अगर U N W जीआईसी का फुल फॉर्म की बात कर ले तो second United Nations World Geospatial Informative Congress 2022 का जो उद्घाटन है ना, ये आपका हैदराबाद शहर में किया गया है। तो हैदराबाद आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि खेड़ा आंदोलन ये जो है क्यों हुआ था? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 1918 में महात्मा गांधी जी के द्वारा जो है ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ गुजरात के खेड़ा में जो है सबसे बड़ा किसान आंदोलन जो वो आपका चलाया गया था, जो कि खेड़ा आंदोलन जो वो आपका चलाया गया था। और ये जो आपका किसानों की बदतर हालत को सुधारने का प्रयास से जो है ये खेड़ा आंदोलन चलाया गया था। तो किसानों के बदतर हालत जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का जो उद्घाटन है ना, ये पीएम मोदी के द्वारा कहाँ पर किया गया है? तो देखिए 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का जो उद्घाटन है ना, ये आपका राष्ट्र संत तुकडोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय में जो वो किया गया है। तो नागपुर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले 107वां जो भारतीय विज्ञान कांग्रेस का जो आयोजन है ये कहाँ पर किया गया था? तो ये आपका बेंगलोर में आयोजित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि पीएमडब्ल्यू वाणी योजना ये जो है किससे संबंधित है? तो देखिए ये जो आपका पीएमडब्ल्यू वाणी योजना है ना, ये आपका सार्वजनिक स्थलों पर वाईफाई की उपलब्धता से संबंधित है। तो वाईफाई की उपलब्धता आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि 2032 का ग्रीष्मकालीन ओलंपिक यानी जो समर ओलंपिक्स है ना, ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो देखिए 2032 का जो समर ओलंपिक्स है ना, ये आपका ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में आयोजित किया जाएगा। तो ब्रिस्बेन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले 2024 का जो आपका ओलंपिक होगा समर ओलंपिक्स, ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो ये आपका पेरिस फ्रांस में आयोजित किया जाएगा। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा बात कर ले 2020 का जो आपका ओलंपिक हुआ है यानी जो आपका ग्रीष्मकालीन ओलंपिक हुआ है, ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो देखिए 2020 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की बात कर ले तो ये आपका टोक्यो जापान में 2021 में आयोजित किया गया था, क्योंकि कोविड 19 का उस समय बहुत ज़्यादा प्रभाव हो रहा था, इसलिए 2021 में आयोजित किया गया था। इसके अलावा बात कर ले शीतकालीन ओलंपिक यानी विंटर ओलंपिक्स 2026, ये जो है कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो ये आपका इटली में मिलान कॉर्टिनिया में जो है ये आपका आयोजित किया जाएगा। 2028 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की बात कर ले तो देखिए 2028 का जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है ना, ये आपके यूएसए के लॉस एंजलिस और कैलिफोर्निया शहर में जो है आयोजित किया जाएगा। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 2022 फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप, इसका जो पहला मैच है ना, ये मोरक्को और किस देश के बीच जो है वो खेला गया था?
तो देखिए मैं आपको बता दूं कि फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का जो सातवें संस्करण की जो शुरुआत है ये आपका 11 अक्टूबर 2022 को भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में हुआ था। और इसका जो शुरुआती मैच यानी जो पहला मैच है ना, ये आपका मोरक्को और ब्राज़ील के बीच जो है वो खेला गया था, जिसमें मोरक्को ने जो है ब्राज़ील को हरा दिया था। तो मोरक्को आपका क्वेश्चन में दिया गया था और किसके बीच हुआ था, तो ब्राज़ील के बीच हुआ था। तो ब्राज़ील आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि फीफा अंडर 17 2022 जो है ये कहाँ पर आयोजन किया गया था इसका, तो ये आपका भारत में आयोजित किया गया था। और भारत में ये कितने स्थानों पर आयोजित किया गया था, तो भारत के 3 स्थानों पर जो है ये आपका आयोजित किया गया था। और भारत जो अपना पहला मैच किसके खिलाफ खेला था, तो देखिए भारत जो अपना पहला मैच जो है ना ये आपका यूएसए के खिलाफ खेला था और यूएसए ने जो है भारत को 8-0 से हरा दिया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा बात कर ले इसके विजेता टीम के बारे में, तो देखिए 2022 का जो विजेता है ना ये आपका स्पेन रहा है, जो कि दूसरा खिताब जीता है। यानी 2018 का भी जो आपका अंडर 17 फीफा विश्व कप हुआ था उसका भी जो विजेता रहा था ये आपका स्पेन देश रहा था। रनर अप की बात कर ले तो ये आपका कोलंबिया देश रहा है। तो इतने फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि digestion of starch start from which organ of digestive system, यानी स्टार्च का जो पाचन है ना ये पाचन तंत्र के किस अंग से जो ये आपका शुरू होता है। तो देखिए स्टार्च का जो पाचन है ना ये पाचन तंत्र के ये जो आपका मुख यानी मुंह मुंह से जो है ये आपका शुरू होता है और समाप्त कहाँ पर होता है, तो ये आपका छोटी आंत में जो है आपका समाप्त होता है। तो मुख यानी मुंह जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि what if the elasticity of demand is less than one, यानी मांग का जो लोच है ना वो आपका एक से कम होता है तो फिर आपका क्या होगा। तो देखिए जब आपका इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की वैल्यू आपका जो एक से कम होता है ना तो डिमांड का डिमांड जो होता है वो आपका इन इलास्टिक होता है, यानी जब प्रत्यास्थता एक से कम होता है तो ये आपका जो है बेलोचदार मांग वक्र की जो है आपकी स्थिति जो है वो आपका उत्पन्न हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि मांग की गई जो मात्रा में प्रतिशत जो परिवर्तन होता है ना वो आपका वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन से जो वो आपका कम होता है। तो आपके ऑप्शन में क्या दिया गया था ये जो आप कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि सुरेश एन पटेल वर्तमान में जो है किसके अध्यक्ष हैं। तो देखिए सुरेश एन पटेल की बात कर लें तो ये आपका सीबीसी यानी केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के जो है ये आपके अध्यक्ष हैं। तो सीबीसी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि आपके सीबीसी की जो नियुक्ति है ना ये राष्ट्रपति के द्वारा जो है वो आपका किया जाता है। इसके अलावा जो आपके सतर्कता आयोग की जो अध्यक्षता है ना ये आपके सीबीसी करते हैं और इसमें जो है अधिकतम दो अन्य सतर्कता आयुक्त जो है वो हो सकते हैं। और दो अन्य सतर्कता आयुक्त कौन है वर्तमान में, तो एक तो आपके प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को जो है आपका दिसंबर 2022 में कार्यवाहक केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के बारे में जो है वो आपका नियुक्त किया गया है। इसके अलावा खुफिया ब्यूरो यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो के पूर्व प्रमुख अरविंद कुमार को जो है दूसरे सतर्कता आयुक्त जो है वो नियुक्त किया गया है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एक रेल टेल से पूछा गया था कि रेल टेल जो है वो क्या है। तो देखिए RailTel corporation of India limited एक भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र का जो है उद्यम है, जो कि आपका ब्रॉडबैंड और वीपीएन सेवाएं जो है ये आपका प्रदान करता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि रेलटेल का जो गठन है ना, ये आपका सितंबर 2000 में एक राष्ट्रीय व्यापी ब्रॉडबैंड, टेलीकॉम और मल्टीमीडिया नेटवर्क बनाने और भारतीय रेलवे में ट्रेन नियंत्रण, संचालन और सुरक्षा प्रणाली को आधुनिक बनाने के उद्देश्य से जो है रेलटेल का जो है आपका ये किया गया था, यानी गठन जो है वो किया गया था। तो इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। और एक क्वेश्चन जो है बच्चों द्वारा मिला था मुझे कि सातवीं अनुसूची में जो है समवर्ती सूची यानी कंकरेंट लिस्ट में जो है कौन सा विषय जो वो आपका शामिल नहीं है। तो देखिए इसके ऑप्शन तो बच्चों द्वारा मुझे मिले नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि समवर्ती सूची में जो है सातवीं अनुसूची में जो है आपके बावन विषय जो वो आपके शामिल है। तो अगर आपको इसका ऑप्शन पता था तो आप कमेंट करके बता दीजिएगा, अगर आपको आंसर भी पता है तो आप आंसर भी जो वो कमेंट कर दीजिएगा। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह एसएससी के किसी भी एग्जाम का रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और एक बात और दोस्तों कि आप लोग जो है क्वेश्चन नहीं भेजते हैं, तो देखिए अगर आप क्वेश्चन भेजेंगे नहीं तो मैं वीडियो कैसे प्रोवाइड करूंगा, और क्वेश्चन लाने में जो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो आप वीडियो के नीचे जो है क्वेश्चन जरूर कमेंट किया कीजिए ताकि मैं जल्दी से आपको वीडियो जो है वो प्रोवाइड कर सकूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.